होंगी दुनिया में एक से एक खुबसूरत इमारतें लेकिन ताज जैसा कोई नहीं क्योंकि इसकी बुनियाद में एक बादशाह ने अपना दिल रखा है आज इस वीडियो को आप आखिरी तक चरूर देखिएगा आप ताजमहल के बारे में 22 ऐसी बाते जानोगे जो शायद जो शाही दरवाजा है वह नदी के दूसरी तरफ है आज जाला तर परेटक ताज को वैसा नहीं देख पाते हैं जैसा कि साज यहां चाहते थे मुगलकाल में ताज तक पहुचने के लिए नदी ही मुख्यरासता थी यह एक तरह का हाईवे था बादशाह और उनके साही मेहमान नाओ में बैठ कर आते थे नदी किनारे एक चबूतरा हुआ करता था नदी बढ़ती गई वह चबूतरा बहुत पहले ही नश्ट हो गया ब ताज महल बनवाने वाले मजदूरों के हाथ कटवा दिये थे लेकिन यह बात एक अफवाह जैसी लगती है क्योंकि इस बात का कोई प्रमाण मौजूद नहीं है बहुत से तिहास कानों का मानना है कि शाह जहां ने मजदूरों और कारगिरों को जिंदगी भर की पगार दे है बलकि चारों बाहर की ओर हलकी जुकी हुई है और इन्हें ऐसा ही बनाया गया है ताकि भुकम जैसी आफदा आने पर अगर ये गिरे भी तो बाहर की ओर गिरें और मुख्य मकबरे को कोई नुकसान न पहुचे कुतुब मिनार भारत की सबसे उन्ची मिनार है लेकिन शायद आपको जानकर हैरानी हो कि ताजमहल की उन्चाई कुतुब मिनार से भी ज्यादा है ताजमहल 73 मीटर उचा है जबकि कुतुब मिनार की उचाई 72.5 मीटर है दुनिया में जितनी भी एतिहासिक इमारते मौजूद हैं उन्में से सबसे सुन्दर कैलिग्राफिक ताजमहल पर हुई है जैसे ही आप काट के बड़े दरवाजे से अंदर जाते हैं दरवाजे पर लिखा यह सुलेख आपका स्वागत करता है हे आत्मा तु इश्वर के पास विस्राम कर इश्वर के पास शान्ती के साथ रह और उसकी परम शान्ती तुछ पर बरसे यह कैलिग्राफिक धुलोट लीपी में है इस कैलिग्राफिक को डिजाइन करने वाले का नाम अब्दुलहक्त था जिसे एरान से बुलाया गया था शाजहां ने उसकी चकाच चौन्द करतेने वाली कला को देखते हुए उसे अमानत खान नाम उपाधी के तोर पर दिया जिस वक्त शाजहां बादसाह बने वह मुगल सल्टनत का सबसे सुनहरा दोर था या यू कहें शाजहां का जमाना मुगल हुकूमत की बसंद जैसा था चारो तरफ अमन और खुशहाली थी परजा के लिए बादसाह का ही हुक्म सबसे उचा होता था शाजहां के बादसाहत में लडाईयां नहीं होती थी वह जबर चष्ट, शानो, शौकत और इश्रत का दोर था बादसाह को बड़ी-बड़ी इमारते बनवाने का शौक था उन्होंने मुगल वास्तुकला के साथ भारत के प्राची नितिहास को मिला दिया था ऐसी इमारत दुनिया ने पहले कभी नहीं देखी थी इसके लिए सफेज संगमरमर रायस्थान के मकराना से लाया गया था जेड और क्रिस्टल चाइना से मंगवाया गया था लेपिस लेजली अफगानिस्तान से आया था तेरकोईस, तिबबत से, जैसपर, पंजाब से, सैफायर, स्रिलंका से और कॉर्नेलियन, अरब से आया था गुल मिला कर ऐसे ही 28 किस्म के बेशकीमती रतनों को सफेद संगमरमर में जड़ा गया था इन सब चीजों के विदेश से आगरा लाने के लिए, एक हजार से भी ज़्यादा हाथियों का इस्तेमाल किया गया था ताजमहल आज से करीब 400 साल पहले, सन 1631 में बनना सुरू हुआ था और यह 22 साल बाद सन 1613 पर में पूरा हुआ जिसका निर्माड 20 हजार कारीगरों और मजदूरों ने किया था वास्तू कला का इससे शानदार नमूना दुनिया में दूसरा कोई भी नहीं ताजमहल के निर्माड के लिए हर चीज को हीरे की तरह परक कर चुना गया था ताजमहल के दिवारों पर जो नकाशी है इसकी तकनीक इटली के कारीगरों से सीखी गई थी उजेबेकिस्तान के बुखारा से संगमर्मर को तराशने वाले कारीगर बुलाए गय थे इरान से संगमर्मर पर कैलिग्राफिक करने वाले कारीगर आय थे और पत्थर को तलाशने के लिए बलूचिस्तान के कारिकरों को बुलाय गया था 1857 की क्रांती की दोरान अंग्रेजों ने ताज को काफी नुकसान पहुचाया उन्होंने लेपिस लेजली जैसे कई बेशकिमती रतनों को ताज महल की दिवारों से खोद कर निकाल लिया था ताज महल के मुखे गुमबत का जो कलश है किसी जमाने में वह सोने का हुआ करता था उन्नीसवी सदी की शुरुगात में सोने के कलस को बदल कर वहां कासे का कलस लगा दिया गया तावे के साथ नहीं कहा जा सकता कि ताज महल को किसने डिजाइन किया था लेकिन यह कहा जाता है कि 37 लोगों की एक टीम ने मिलकर ताज महल का नक्षा तयार किया था यह सैतिस वास्तुकार दुनिया के दूर दूर के कोनों से बुलाए गए थे ताजमहल की नीव बनाते समय ताज के चारो और मौत के कुवें खोदे गए इन कुवें में इट पत्थर के साथ साथ आबनूस और महोगनी की लकडियों के लठे डाले गए यह लकडियां ताज के नीव को मजबूट बनाती हैं आबनूस और महोगनी की लकडियों में यह खाशियत होती है कि इन्हें जितनी नमी मिलती रहेगी यह उतनी ही फौलादी और मजबूट रहेंगे इस लकडीओं को नमी ताज पॉक्त के पास से बहने वाली यमणा नदी के पानी से मिलती है यमणा के पानी का इस तर हर साल घट रहा है और लकडीओं में नमी की कमी आ गई है यहीं वजह है कि सन 2010 में ताज में तरारे देखी गई सन 1603 में जब ताज बनकर तयार हुआ था उसमें इसके निर्माण की कीमत करोडों में आकी गई थी उस हिसाब से अगर आज ताज को बनवाया जाए तो इसे बनाने में कम से कम 57 अरव 60 करोड रुपे लेगेंगे सन 1989 में एक भारतिय लेखक पीयम ओक ने एक किताब लिखे थी जिसका नाम था ताज महल दट्रू इस किताब में उन्होंने कई तरकों के साथ यह दावा किया था कि ताज महल मकबरा बनने से पहले एक शिव मंदिर था और इसका नाम तेजो महाले था सन 2000 में पीयम ओक ने अपनी बात को सिद्ध करने के लिए ताज की साइट खोदने के लिए सुप्रीम कोर्ट को अरजी दी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने रद कर दिया और आर्कियोलाजिकल सर्वे आफ इंडिया के मुताबिक ताज महल कभी एक शिव मंदिर था इस बात के कोई सबूत नहीं है बलकि शाजहां ने ताज को बनवाया था इसके प्रमाढ़ ही इतिहास के पन्नों से मिलते हैं कहा जाता है कि शाजहां मुम्ताज की तरह अपने लिए एक मकबरा बनाना चाहते थे लेकिन इससे पहले की वह काला ताज महल बनवा पाएं और अंगजेब ने उनको कैत खाने में डलवा दिया लेकिन इतिहास कार कहते हैं कि यह बाद में बनाई गई मंदगरंत कहानिया है जिस जगह शाजहां के काला ताज बनवाने की बात कही जाती है वहां कई बार खुदाई की जा चुकी है लेकिन ऐसे कोई सबूत नहीं मिले है ताज महल का डिजाइन हुमायू के मकबरे से प्रेरी दिखता है हुमायू शाजहां के परदादा से उनका यह मकबरा हिंदुस्तान में आगे बढ़ने वाली कई मुगल इमारतों के लिए प्रेर्णा बना दूसरे विशुद्ध में सरकार ने मकबरे के चारो और बास का घेरा बना कर सुरक्षा कवच तयार कराया था जिससे की हवाई पंबाजों को भ्रमित किया जा सके और यह जर्मन और जापानी हवाई हमलों से शुरक्षा परदान कर पाए सन 1965 और 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय भी ऐसा ही किया गया था कई देशों में ताजमहल की नकल पर बनी इमारते मौजूद हैं जैसे चीन, बांगला देश और कोलंबिया में और ऐसी ही एक इमारत भारत में भी मौजूद है जिसे बीबी का मकबरा कहते हैं यह इमारत महराष्ट के औरंगाबाद में है इसे मुगल बादशाह आजम शाह ने अपनी मा दिलरस बानो बेगम की याद में 17वी सदी के आखिर में बनवाया था इसे ताजमहल की तर्च पर बनवाया गया था इस मकबरे का गुंबद ताजमहल के गुंबद से चोटा है इसका सिर्फ गुंबद ही संग्मर्मर का है बाके निर्माड प्लाश्टर से किया गया है ताजमहल की सबसे ज़्यादा लोग प्रियता इसके निर्माड से जुड़ी अध्भुत प्रेम कहानी की वयासे है बादशाह साह जहा ने अपनी बेगम मुमताज महल की याद में इ देते वक्त मुम्ताज की मृत्ती हो गई। उस वक्त वह बुरहानपुर में रहती थी। अपनी प्री बेगम की मृत्ती से बातसाब बहुत दुखी हुए। जैसे उनकी जिंदगी ही तबाह हो गई। और आखिर उनकी याद में शाह जहां ने ताज महल को बनवाने का फर्म ताज महल बन रहा था उसके पास एक बगीचे में दफनाया गया। ताज महल को तयार होने में करीब 22 साल लग गये। तब तक मुमताज का शव बगीचे में ही बनाई गई कबर में दफन रहा। बाद में उसे ताज महल के अंदर मुख्य गुमबत के नीचे दफनाया गया शाजहां का सारा ध्यान ताज को एक खुबसूरत रूप देने में लगा रहा इसी बीच शाजहां के बेटे और अग्जेब ने आगरा पर हमला कर अपने ही पिता को कैद कर लिया साजहां से पुछा गया कि वह क्या चाहते हैं तो उन्हेंने कहा कि उनको ऐसी जगह पर कैदी बना कर रखा जाए जहां से वह सीधे ताज को देख पाए उनकी यह खुआइस पूरी कर दी गई कैद में रहते हुए भी साजहां हर वक्त ताज को देखते रहते और वहीं उन्होंने अपनी जिंदगी की आखरी सांस ली मृत्यू के बाद उन्हें मुम्ताज के साथ ही ताज महल में दफनाया गया एक हारे थके बादशाह को भी अगर किसी ने गिरने नहीं दिया तो वह मुम्ताज के लिए उनका बेपना प्यार ही था जिस लगन से प्यार की ये अनोखी निशानी बनकर तयार हुई उसकी मिशाल आज भी पुरुद्धनिया के सामने है रविंद्र नाट टैगोर ने ताज महल के बारे में लिखा है वक्त के गाल पर एक आशू हमेशा हमेशा के लिए उन्हें ताज की छवी वक्त के गाल पर थमें हुए आशू के रूप में बयान की है शाजहां जानते थे कि यह दौलत यह ताकत और यह शानों शौकत एक दिन सब खत्म हो जाएगा उन्हेंने सोचा कि कुछ ऐसी यादगार चीज बनाई जाए जो हमेशा रहे और साजहां ने अपने प्री की याद में ताज को बनवाया आज बादस्राह नहीं रहा उनकी हुकूमत भी नहीं रही और उसकी सल्तनत को भी खत्म हुए कई जमाने गुजर गए पसे एक ताज है जिसने बादस्राह की सदियों पुरानी प्रेम कहानी को खुद में संजोय रखा है प्रकृती की गोन में चांद सी जगमगाती या भव्य इमारत सदियों से दो प्रेमियों के प्यार की अमर कहानी सुनाती आई है और सदियों तक सुनाती रहेगी